नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Prime Tv और मैं कीर्ति लेकर हाजिर हूं देश और दुनिया की तमाम खास खबरें। लेकिन उससे पहले एक नजर आज की हेडलाइंस पर। यूपी में कोरोना के 226 नए मामले, 20 जिलों में शून्य नए केस, एक्टिव केस तो 3500 के कम। यूपी में वन विभाग का वन महोत्सव 1 जुलाई से, सीएम योगी ने दी शुभकामनाएं। मनी लॉन्ड्रिंग के तहत ED ने दर्ज किया केस। यूपी में धर्मांतरण केस में अब तक दो हो चुके हैं गिरफ्तार। बारिश के कारण गंगा नदी का जलस्तर लगातार बढ़ा। जलस्तर बढ़ने से प्रशासन की खुली पोल, शवों की उभरने की तस्वीरें आई सामने। यूपी में कोरोना पर योगी सरकार का बड़ा वार। यूपी में 24 दिन में वैक्सीनेशन 1 करोड़ के पार। करते हैं शुरुआत UttarPradesh की खास खबरों के साथ, जिनका सीधा सरोकार है आपके साथ। UttarPradesh में 24 दिनों में 1.04 करोड़ से अधिक लोगों का टीकाकरण किया गया, यानी जून माह का लक्ष्य 6 दिन पहले ही पूरा हो गया। 1 जुलाई से हर दिन कम से कम 10 लाख लोगों के टीकाकरण की तैयारी हो चुकी है। प्रदेश में टीकाकरण का ग्राफ लगातार बढ़ाया जा रहा है। जून माह में 1 करोड़ डोज देने का लक्ष्य रखा गया था, वहीं 23 जून तक सत्तानवे करोड़ लाख डोज दी गई है। 24 जून को 7,84,000 लोगों का टीकाकरण किया गया। इसमें 5,27,000 लोग 18 से 44 आयु वर्ग के थे। जून माह का ग्राफ 1 करोड़ का लक्ष्य पार कर गया है। तो जून माह का ग्राफ पार कर गया है 1 करोड़ का लक्ष्य, यानी कि अधिक 1.04 करोड़ लोगों को टीका लगा चुका है। जो जून माह का लक्ष्य 6 दिन पहले ही पूरा हो गया है। जून के अंत तक जिसे 1 करोड़ का लक्ष्य रखा गया था, योगी सरकार ने उसे 6 दिन पहले ही पूर्ण कर लिया है। वहीं 1 जुलाई से हर दिन कम से कम 10 लाख लोगों के टीकाकरण की तैयारी शुरू कर दी गई है। वहीं इस खबर पर संवाददाता मार्तंड हमारे साथ जुड़ चुके हैं। मार्तंड, मैं आपसे आना चाहूंगी, हालांकि 6 दिन पहले 1 करोड़ का लक्ष्य पूरा कर लिया गया है, लेकिन चुनौतियां अभी भी वैसी ही हैं। 1 जुलाई से 10 लाख लोगों का टीकाकरण करवाना है।
जी देखिए, बिल्कुल चुनौती अब चुनौती बहुत बड़ी है सामने, क्योंकि UttarPradesh सबसे ज़्यादा आबादी वाला प्रदेश भी है और यहाँ की जनसंख्या देश में सबसे ज़्यादा है। तो जाहिर तौर पे ये चुनौती बहुत बड़ी है कि सबको वैक्सीनेशन लग जाए, क्योंकि तीसरी कोरोना की तीसरी लहर सामने दस्तक दे रही है। आपको बता दें कीर्ति कि इस समय जो है पूरे प्रदेश में करीब दो करोड़ अस्सी लाख से ज़्यादा लोगों को कोरोना का जो है वैक्सीन लग चुका है। और बात करें तो एक करोड़ का आंकड़ा रखा गया था जून के महीने के लिए कि एक करोड़ लोगों को वैक्सीन लगवाना है। छह दिन पहले ही जो है ये आंकड़ा पूरा कर लिया गया, यानी कल पूरा कर लिया गया, यानी 24 जून को ही पूरा कर लिया गया, जिसकी जानकारी खुद मुख्यमंत्री ने ट्वीट करके दी। और उन्होंने इस पर खुशी जाहिर की कि स्वास्थ्य महकमा जो है और प्रशासन जो है इस इस लक्ष्य को छह दिन पहले हासिल कर लेता है। और साफ तौर पर अगर देखा जाए तो ये जरूरी भी है कि ज्यादा से ज्यादा जो ये गैप अभी मिला हुआ है, कोरोना अभी थोड़ा सा धीमा पड़ा है, उसमें जो है ज्यादा से ज्यादा लोगों को वैक्सीन लगा लिया जाए, जिससे कि लोग सुरक्षित हो पाए। आपको एक महत्वपूर्ण चीज और बता दें कि 24 जून से 30 जून के 21 जून से 30 जून, जून के बीच में हर दिन जो है लगभग 8 लाख लोगों को वैक्सीन लगाने का लक्ष्य रखा गया था, जो कि लगातार पूरा हो रहा है। उसको लगभग अगर 24 की बात करें तो सात लाख चौरासी हजार वैक्सीन लोगों को लगाए गए थे। 31 जून से ये 31 जुलाई से हर रोज जो है ये 10 लाख का टीकाकरण की तैयारी जो है प्रशासन कर रहा है।
जा रहा है सात लाख एक दिन में लगाया भी गया था, हालाँकि अभी ये रिकॉर्ड नया UttarPradesh में ही बना था कि एक दिन में सात लाख डोजेस दिए गए, लेकिन वही चुनौतियाँ ये भी हैं कि भ्रम की स्थिति ग्रामीण इलाकों में अभी भी जस की तस है। कई इलाके ऐसे हैं जहाँ पर भ्रम की स्थिति है, लोग नहीं लगवाना चाह रहे हैं, उसकी भ्रम की स्थिति भी मिटाना और इस लक्ष्य को पूरा करना भी बड़ी चुनौती है।
ये बिल्कुल, अगर ग्रामीण क्षेत्रों की बात करें तो अगर या तो टेस्टिंग हो या वैक्सीनेशन की बात हो, जिससे लोग पहले थोड़ा परहेज कर रहे थे, लेकिन जो दूसरी लहर आई उसने ग्रामीण क्षेत्रों में मजबूती से दस्तक दी और काफी नुकसान पहुंचाया। उसके बाद से प्रशासन ने भी तमाम तरह की कोशिशें की, मुहिम चलाया कि लोगों को जागरूक किया जा सके। वैक्सीनेशन अब धीरे धीरे लोग जो है जागरूक हो रहे हैं। वैक्सीनेशन गाँव में भी कैंप लगा के प्रशासन के द्वारा वैक्सीनेशन कराया जा रहा है। ये तमाम चीजें जो है चल रही हैं और प्रशासन की कोशिश है कि जल्दी से जल्दी ग्रामीण क्षेत्रों में वैक्सीनेशन हो, क्योंकि इस बार हमने देखा दूसरी लहर में ग्रामीण क्षेत्रों पर अच्छा खासा प्रभाव पड़ा था। हालाँकि पहली लहर में ग्रामीण क्षेत्रों में कोरोना का थोड़ा सा प्रभाव कम पड़ा था, लेकिन दूसरी लहर में ग्रामीण क्षेत्रों में भी काफी नुकसान पहुँचाया था, जिसको देखते हुए तमाम जिला प्रशासन हो गया, सरकारी स्तर, स्वास्थ्य महकमा हो गया, ये तमाम अलग अलग तरह से मुहिम चला रहे हैं, लोगों को वैक्सीनेशन के लिए जागरूक कर रहे हैं और जो तमाम तरह की भ्रांतियां हैं उसको दूर करने की कोशिश कर रहे हैं। इसलिए देखा गया कि प्रचार प्रसार पे भी सरकार जो है अच्छा खासा बजट एक खर्च कर रही है और काफी।
जी बिल्कुल मार्तंड, कहीं ना कहीं, लेकिन ये सुनिश्चित करना भी जरूरी है कि जो लक्ष्य रखा गया है क्या वो योगी सरकार उसको पार कर पाएगी। बहुत बहुत शुक्रिया मार्तंड हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो बता दें आपको जो जून के आखिरी तक का लक्ष्य एक करोड़ डोजेस तमाम लोगों को लगाने का रखा गया था, वो जून के छह दिन पहले ही पूर्ण कर लिया गया। हालाँकि नया लक्ष्य ये भी रखा गया है कि अब सत्ताईस हजार लोग जो है, इनमें से सत्ताईस पांच लाख सत्ताईस हजार लोग जो है वो अठारह से चौवालीस आयु वर्ग के हैं, जिन्हें डोज दी गई है। वहीं राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद आज रेल मार्ग से दिल्ली से कानपुर का सफर तय करेंगे। इससे पहले 2003 में तत्कालीन राष्ट्रपति डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम ने दिल्ली से बिहार तक का सफर किया था ट्रेन से। जिला मजिस्ट्रेट चंद्रभूषण सिंह ने तैयारियों को लेकर वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक कलानिधि नैथानी के साथ कलेक्ट्रेट सभागार में राष्ट्रपति की यात्रा को लेकर सुरक्षा व्यवस्था का खाका खींचा। वहीं अलीगढ़ रेलवे स्टेशन पर प्रेसिडेंशियल ट्रेन का ठहराव नहीं होगा, लेकिन ये बेहद ही खास लम्हा होगा जब भारत के राष्ट्रपति रेल मार्ग के माध्यम से अलीगढ़ से गुजरेंगे। डीएम एसएसपी ने सुरक्षा प्लान भी तैयार कर लिया है। पुलिस और मजिस्ट्रेट के साथ पूरे रूट पर अधिकारी कर्मचारी तैनात रहेंगे। लगातार हो रही बारिश के कारण गंगा नदी का जल स्तर लगातार बढ़ रहा है। इस कारण जो शव कोरोना काल के दौरान नदी किनारे दफनाए गए थे, उनके बालू से उभरने की तस्वीर सामने आने लगी है। इस हालात से बचने के लिए प्रयागराज नगर निगम फाफामऊ घाट पर देर रात में दफनाए गए शवों को निकालकर उनका वैदिक रीति रिवाज से अंतिम संस्कार कर रहे हैं। नगर निगम ने अब तक तकरीबन 50 शवों का अंतिम संस्कार किया है, जो शव कटान की वजह से बालू खिसकने की वजह से बाहर निकल आए थे। बता दें कि कोरोना काल में प्रयागराज के शमशान घाट अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सुर्खियों में रहा था। वहाँ रेत में दफनाए गए शवों की तस्वीरें कई जगह देख, देखी गई थी। वहीं स्थानीय लोगों ने नगर निगम के इस कार्य की जमकर सराहना भी की है।
साथ साथ जो अभी जिस तरह से कटान बढ़ रही है, बारिश का है, तो जहाँ मिट्टी के हमारे बने हैं घाट, वो मिट्टी में तो शव हमारे गल जाते हैं, ख़त्म हो जाते हैं, क्योंकि मिट्टी की सतह गर्म होती है। बालू की सतह हमारी ठंडी होती है, तो जो भी दफन हुए हमारे शव हैं तो उनका गलना मुश्किल होता है। और हमारे यहाँ परंपरा भी रही है कि जो शवों को दफनाने की, कुछ ऐसे धर्म के लोग हैं, कुछ ऐसे समाज के लोग हैं जो शवों को दफनाते हैं। और तमाम हम लोग के यहाँ भी जो बच्चे को शादी नहीं होती या छोटा बच्चा होता है उसे दफनाया जाता है। तो उस तरह की चीज़ें आ रही हैं। तो कटान में जहाँ भी ऐसी चीज़ें दिखाई पड़ रही हैं, निगम स्वयं निगम के वहाँ के जो जोनल अधिकारी हैं वो आ, मैंने भी कुछ जगह पे दाह संस्कार किया है।
तो वहीं इस खबर पर हमारे साथ प्रयागराज से संवाददाता सैयद रजा जुड़ चुके हैं। रजा, मैं आपसे जानना चाहूंगी किस तरह की परिस्थितियां देखने को मिल रही हैं बरसात की वजह से जो शव थे वो अब तो ऊपर आ गए हैं, तो उनको लेकर अब क्या कुछ देखने को मिल रहा है, किस तरह से अंतिम संस्कार किया जा रहा है?
बिल्कुल, हम बता दें आपसे एक से दो महीना पहले जिस तरीके से तस्वीर प्रयागराज से सामने आई थी कि शवों का अंबार जो है या शवों का मोहल्ला देखने को मिला था, नदी किनारे भारी संख्या में जो कोरोना पेशेंट थे जिनकी मौत हुई थी उनको दफनाया गया था, जिसके बाद ये कयास लगाए जा रहे थे कि जब मानसून का महीना आएगा तो जब दोनों नदियों का जलस्तर बढ़ेगा तो कटान होगी और कटान से ये जो शव है ये उभर के बाहर आएंगे। तो ऐसे नगर निगम ने जिम्मेदारी संभाली और अभी तक तकरीबन 50 से ज्यादा ऐसे शव हैं जिनका वैधिक रूप से अंतिम संस्कार किया गया है और स्थानीय लोगों ने भी नगर निगम के कार्य की सराहना की है और उनका ये कहना है कि जिस तरीके से कोरोना महामारी में ऐसे शवों को दफनाया गया था और पूरे अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इसकी चर्चा हुई थी, उसको देखते हुए नगर निगम ने जिम्मेदारी संभाली है। तो ऐसे में अभी स्थिति तो सामान्य है, लेकिन जैसे जैसे जलस्तर बढ़ेगा या जैसे जैसे बारिश और होगी या पानी छोड़ा जाएगा वैसे वैसे कटान और होगी। तो हालांकि अभी शवों को जो मिलने का सिलसिला है वो ज्यादा नहीं है, लेकिन ये बताया जा रहा है कि अगले कुछ दिनों में जब बारिश और होगी तो शवों की जो संख्या है वो बढ़ेगी। हालांकि नगर निगम का कहना यह है कि उन्होंने मॉनिटरिंग टीम लगाई है और जहां भी ऐसी शिकायत आएगी वहां उसका अंतिम संस्कार उस शव का दोबारा किया जाएगा। जी।
ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया रजा हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो 50 से अधिक शवों का अंतिम संस्कार किया गया, आप तस्वीरों में भी देख सकते हैं। नगर निगम की पहल हालांकि सराहनीय है, लेकिन सवाल वही कि शव छुपाए नहीं छुपे। और एक बार फिर बारिश ने ये उजागर कर दिया है कि कितनी मौतें कोरोना काल की दूसरी लहर में हुई थी। वहीं आजमगढ़ के थाना गंभीरपुर में पुलिस मुठभेड़ में तीन लुटेरे गिरफ्तार किए गए हैं। लुटेरों पर कई मुकदमे दर्ज हैं। उनके कब्जे से स्विफ्ट गाड़ी, अवैध तमंचा, कारतूस और सत्रह विभिन्न बैंकों के एटीएम कार्ड और कई चीजें बरामद की गई हैं। इंस्पेक्टर ने बताया कि तीनों बदमाशों के खिलाफ लूट समेत कई आपराधिक घटनाओं के पहले से मुकदमे दर्ज हैं और कई सालों से बदमाश लूट की वारदात को अंजाम दिया करते थे।
गंभीरपुर में तीन शातिर लुटेरे पुलिस मुठभेड़ के दौरान गिरफ्तार किए गए हैं। ये लूट भी किया करते थे और एटीएम बदलकर जो गरीब व्यक्ति थे, जो वृद्ध व्यक्ति थे, जो अनजान व्यक्ति थे, उन्हें चूना भी लगाया करते थे। इवन ये एटीएम बदलकर उसे उसका क्लोन बनाया करते थे और नया एटीएम तैयार करके फिर उनके सारे पैसे उड़ा लेते। ऐसे तीन अपराधी गिरफ्तार किए गए हैं और इनके पास से भारी मात्रा में एटीएम मिले हैं। एटीएम क्लोन करने की मशीन इनके पास से मिली है, लैपटॉप।
प्रयागराज जीआरपी पुलिस ने कछुआ की बड़ी खेप को बरामद किया है। ये कछुए एक बैग में लावारिस हालत में बरामद किए गए हैं। प्रतापगढ़ से मुंबई जाने वाली साकेत एक्सप्रेस की डी टू जनरल बोगी में तस्कर एक बैग में भरकर इन कछुओं को ले जा रहे थे। सूचना मिलते ही ट्रेन आने से पहले ही जीआरपी के जवानों ने घेराबंदी कर ली। पुलिस के अनुसार 106 कछुए बरामद हुए हैं। इस दौरान जीआरपी पुलिस ने कछुओं के तस्कर को काफी ढूंढने का प्रयास किया, लेकिन तस्कर नहीं मिले। प्लेटफॉर्म से कछुओं को जीआरपी थाना ले जाया गया है, जहां लिखा पढ़ी की जा रही है।
ये ट्रेन में डी टू की कोच में है। सूचना मिली थी स्टेशन मास्टर की तरफ से कि एक लावारिस बैग पड़ा हुआ है। जो प्लेटफार्म नंबर नौ दस पर वो ट्रेन आई थी। तो इस सूचना पर जीआरपी द्वारा प्लेटफार्म पर पहुंचकर डी टू में चेकिंग की गई तो एक लावारिस दशा में पड़ी हुई बैग मिली और जिसे नीचे उतार कर देखा गया तो उसमें कुछ केचुआ थे। बाद में उसकी गणना की गई तो एक सौ।
सहारनपुर के गाँव के शमशान घाट में तांत्रिक क्रिया करते हुए ग्रामीणों ने तीन लोगों को पकड़ा। गुस्साए ग्रामीणों ने तीनों के साथ जमकर मारपीट की। वहीं सूचना पर पहुँची पुलिस ने तीनों युवक को हिरासत में ले लिया है और मौके की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है। संभल के चंदौसी कोतवाली क्षेत्र मोलागढ़ में पुलिस की सूचना मिली कि दो शव घर की छत पर पड़े हुए हैं। सूचना मिलने के बाद पुलिस महकमे में हड़कंप मच गया। मौके पर पहुँची पुलिस ने देखा कि एक मकान की छत पर दो शव पड़े हैं, जिसमें मृतक युवक के हाथों में तमंचा है। वहीं कुछ देरी दूरी पर मृतक युवती का भी शव पड़ा हुआ मिला। बता दें कि मामला प्रेम प्रसंग से जुड़ा हुआ बताया जा रहा है। जानकारी के अनुसार 11 साल से दोनों का प्रेम प्रसंग चल रहा था, पर इन रिश्तों को लेकर घर वाले नहीं मान रहे थे। वहीं युवती की शादी किसी दूसरी जगह तय कर दी गई थी। इसी बात को लेकर युवक खासा नाराज चल रहा था। तभी पांच बजे युवती के घर पहुँचने से पहले युवक ने युवती को गोली मार दी। उसके बाद खुद को गोली मारकर मौत के घाट उतार लिया।
थाना चंदौसी के अंतर्गत मौलागढ़ नामक स्थान पर आज सुबह यह सूचना मिली कि दो व्यक्ति, जिनमें से एक युवक और एक युवती है, इनकी उम्र लगभग 23 से 25 वर्ष है, इनकी गोली लगने से मृत्यु हो गई है। पुलिस द्वारा मौके पर पहुंचकर पंचनामा और पोस्टमार्टम की वैधानिक कार्रवाई की जा रही है। प्रारंभिक जांच में यह ज्ञात हुआ है कि ये इन दोनों का प्रेम प्रसंग काफी लंबे समय से चल रहा था। आज लड़की की छत पर इन दोनों के शव मिले हैं। लड़के पक्ष का कहना है कि लड़की पक्ष के लोगों ने दोनों की हत्या की है, परंतु लड़की पक्ष के लोगों का कहना है कि लड़के द्वारा ही लड़की को गोली मारी गई और उसके बाद स्वयं को गोली मारकर।
अलीगढ़ के गांधी पार्क थाना क्षेत्र के एटा चुंगी कमालपुर मार्ग पर लवारिस कार में चालक का शव बरामद हुआ। स्थानीय लोगों ने मामले की जानकारी पुलिस को दी, जिसके बाद सूचना पर पहुँची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। साथ ही पूरे मामले की जांच पड़ताल भी शुरू कर दी है। वहीं इस मामले में पुलिस का कहना है कि युवक की मौत का कारण अभी तक स्पष्ट नहीं हो पाया। घटनास्थल के आसपास लगे सीसीटीवी खंगाले जा रहे हैं। साथ ही पोस्टमार्टम रिपोर्ट भी आने का इंतजार किया जा रहा है, जिसके आधार पर आगे की कार्रवाई की जाएगी।
आज शाम को पुलिस को सूचना मिली कि एटा चुंगी थाना गांधी पार्क के पास रंकी एक्सयूवी गाड़ी गाड़ी खड़ी है जिसपे एक संदिग्ध व्यक्ति गाड़ी के अंदर बैठा हुआ है। पुलिस मौके पे पहुँची और व्यक्ति की शिनाख्त हुई है। संजीव यादव सन ऑफ राम प्रकाश पड़ौली थाना जलेसर एटा का रहने वाला है और मौके पे फील्ड यूनिट बुलाई गई है और बॉडी को पुलिस।
आजमगढ़ में ब्लॉक प्रमुख चुनाव को लेकर गहमा गहमी का माहौल है। बता दें कि आगामी ब्लॉक प्रमुख चुनाव के दौरान भारी संख्या में बीडीसी को अपने कब्जे में बैठाए जाने की सूचना पर शहर कोतवाली पुलिस ने एक पूर्व ब्लॉक प्रमुख प्रमोद यादव के आवास पर छापेमारी की। इस दौरान मौके से चार दबंगों को गिरफ्तार किया गया। साथ ही पुलिस ने उनके कब्जे से राइफल, पिस्टल और भारी मात्रा में कारतूस भी बरामद किया है। वहीं इस पूरे मामले में एसपी सुधीर कुमार सिंह ने जानकारी देते हुए बताया कि पकड़े गए आरोपियों के खिलाफ पहले से ही कई संगीन मुकदमे दर्ज है। फिलहाल पुलिस ने आरोपियों को गिरफ्तार करके मामले की कार्रवाई शुरू कर दी है।
देखिए, ये वर्तमान में जिला पंचायत और बीडीसी, जिला पंचायत अध्यक्ष और बीडीसी ब्लॉक प्रमुखों का चुनाव चल रहा है, जिसमें बीडीसी मेंबर्स को लोग डराने धमकाने की सूचना मिल रही थी और उन्हें डरा धमकर अपने यहाँ रखने की भी सूचना मिल रही थी। इसी सूचना पर प्रमोद यादव जो कि बीडी ब्लॉक प्रमुख का उम्मीदवार है, उसके यहाँ कोतवाली पुलिस द्वारा छापा मारा गया था। उसके यहाँ से भारी मात्रा में हथियार मिले हैं, कुछ प्रतिबंधित बोर के कार्टेज और उनके खोखा भी मिले हैं और इसके अलावा बहुत सारे कारतूस मिले हैं। ये जो हथियार बरामद हुए हैं, इसमें से कोई भी व्यक्ति वहाँ मौके पर मौजूद नहीं था जिसके हथियार हैं, जो लाइसेंसी हथियार हैं। इसके अतिरिक्त जो चार लोग पकड़े गए उनके कब्जे से ये हथियार बरामद।
BarabankiPolice ने नकली नोट बनाने वाले एक बेहद शातिर गिरोह का पर्दाफाश किया है। पुलिस ने गिरोह के चार अभियुक्तों को गिरफ्तार करके उनके पास से दो लाख से ज्यादा के नकली नोट भी बरामद किए हैं। आपको बता दें कि ये गिरोह जनपद अयोध्या में जाली नोट बनाकर बाराबंकी, सुल्तानपुर, अमेठी, रायबरेली, लखनऊ में सप्लाई करता था। साथ ही आपको जानकर ये हैरानी होगी कि ये गोरख धंधा केवल लैपटॉप, स्कैनर और प्रिंटर के सहारे ही बेहद शातिराना अंदाज में चलाया जा रहा था।
बाराबंकी में अपराध एवं अपराधियों के विरुद्ध लगातार अभियान जारी है। इसी क्रम में एक गैंग पकड़ा गया है जो कूट रचित भारतीय करेंसी को स्कैन करके बनाता था और मार्केट में सप्लाई करता था। ये गैंग कई सालों से इसमें काम कर रहा था। अभी ये पकड़ा गया है। इसमें चार अभियुक्त गिरफ्तार हुए हैं और इनके पास से दो लाख ग्यारह हजार रुपये बरामद हुआ है। और ये लगातार एक नोट को स्कैन करते थे कंप्यूटर में और उसके बाद उसको स्कैन करके प्रिंट करते थे ए फोर साइज के पेपर पे। प्रिंट करने के बाद ग्राहक ढूंढते थे, लोगों को टारगेट करते थे, उनको ग्राहक ढूंढते थे, तो तीन गुना में वो सप्लाई कर देते थे। एक जैसे दस हजार रुपये उन्होंने ओरिजिनल रुपए ले लिए और उसके एवज में तीस हजार रुपये उसको दे देते थे।
ताजनगरी आगरा में कोरोना टीकाकरण अभियान के अंतर्गत फैक्ट्री ओनर्स एसोसिएशन में टीकाकरण केंद्र का शुभारंभ किया गया, जिसका उद्घाटन ज्वाइंट कमिश्नर मंजू रानी ने दीप प्रज्वलित कर किया। वहीं इस दौरान एसोसिएशन अध्यक्ष किशोर खन्ना ने कहा कि कोरोना वायरस जैसी महामारी से जीतने के लिए टीका लगवाना बहुत जरूरी है, इसलिए नुनिहाई इंटर, इंडस्ट्रियल एरिया में टीकाकरण केंद्र बनाया गया है, जहां पर सभी फैक्ट्री के साथी अपने अपने वर्कर को टीकाकरण लगवाएंगे, जो कि हमारे देश के उज्जवल भविष्य के लिए बहुत ही जरूरी है। वहीं फैक्ट्री संचालक विकास खन्ना ने कहा कि हर एक व्यक्ति को कोरोना को हराने के लिए टीका लगवाना जरूरी है, क्योंकि ये कोरोना वायरस को हराने में कारगर साबित होगा। UttarPradesh की तमाम खास खबरों में फिलहाल के लिए बस इतना ही। फिर हाजिर होंगे, तब तक के लिए आप स्वस्थ रहिए, सतर्क रहिए और हाँ, देखते रहिए Prime Tv.